स्वागत है आप सबका डब्ल्यूपीएल के मैच नंबर चार के अंदर। मुकाबला है यहाँ पे यूपी वॉरियर्स बनाम दिल्ली कैपिटल्स के बीच में, जो खेला जाएगा एम चिन्नास्वामी स्टेडियम बेंगलुरु के ऊपर। मैच टाइमिंग है शाम के साढ़े सात बजे। एक तरफ आपको यहाँ पे अलेस एली दिखती है जो करंट कैप्टन ऑस्ट्रेलिया टीम की, और सामने फॉर्मर कैप्टन है मेग लैनिंग। इससे बढ़िया आपको मैच देखने को मिल नहीं सकता। पॉइंट्स टेबल का रुख करते हैं। ये दोनों टीम्स अपना पहला मैच बड़ा क्लोज जाके हारी थी। ये दोनों वही टीम्स है जहां पर एक बॉल पे पांच रन की इक्वेशन बनी थी। तो आप देखिए फिलहाल यूपी वॉरियर्स तीसरे स्थान के ऊपर है और दिल्ली कैपिटल्स चौथे स्थान के ऊपर है। दोनों टीम्स अपना पहला मैच हार के आ रही है। तो देखते हैं इस क्लास के अंदर क्या होता है। बहुत ही बढ़िया आपको मैच देखने को मिलने वाला है। तो इस वीडियो में डिस्कस क्या करेंगे, सबसे पहले Pitch Report देखेंगे। अभी तक डब्ल्यूपीएल में दो पिचेस का इस्तेमाल हुआ है, वो ट्रैक्स की क्या खासियत है और यहाँ पर क्यों स्पिन टू विन फॉर्मूला, इसके बारे में चर्चा करूंगा। स्टेडियम के डायमेंशंस क्या है, क्या यहाँ पर ड्यू फैक्टर आ रहा है या नहीं, ये भी हम देखेंगे। फिर हर एक प्लेयर के head to head numbers, venue numbers, player का फॉर्म और पिछले मैच के अंदर किसने कौन से नंबर का ओवर डाला था, किसका क्या रोल है, उसके बारे में डिस्कस करेंगे। और एट लास्ट मैचअप्स देखेंगे। बड़े इंटरेस्टिंग यहाँ पे मैचअप्स है। जैसे आप देखो अलासा एली अगेंस्ट पूनम यादव, पैंसठ गेंद बासठ रन, आठ इनिंग्स के अंदर पांच बार आउट किया हुआ है। और भी आपको मैं बहुत इंटरेस्टिंग मैचेस बताऊंगा। जैसे आप देख सकते हैं तालिया मगरात वर्सेस मर्जाने कैप, पंद्रह इनिंग्स के अंदर पांच बार आउट किया है, छप्पन गेंद के अंदर पैंतालीस रन देखे। वो छोड़ा, ग्रेस हैरिस का देखो अगेंस्ट शिखा पांडे, तीन इनिंग्स में तीन बार आउट किया, सात बॉल के अंदर छह रन देखे। ये जो सारी टैक्टिकल चीजें है ना, ये सब आपको हेल्प करेगी बेहतर टीम बनाने के अंदर, ये आपको विश्वास देता है। शेफाली वर्मा वर्सेस एक्लेस्टोन, पचपन गेंद चौवालीस रन, नौ इनिंग्स के अंदर चार बार आउट किया है। वो छोड़ो, मेग लैनिंग का देखो आप, जो one of the greatest player मानी जाती है, इनका मैचअप गायकवाड़ के सामने। कारण बताता हूं क्या है, Gaekwad left arm orthodox spinner है, मेग लैनिंग कट शॉट अच्छा खेलती है, ये उनको इन्हीं के स्ट्रॉन्ग जोन के अंदर आउट करती है आर्म बॉल डाल के। चौदह इनिंग्स में छह बार आउट किया है इसको, 89 बॉल के अंदर 76 रन है। बहुत ऐसी मेरे पास बातें हैं फैक्ट से बात करने के लिए, तो आपको पूरा वीडियो देखना मजा आ जाएगा, इस बात की गारंटी मैं ले रहा हूँ। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर रहे हो, क्या फायदा है, लाइनअप्स के बाद कोई भी अपडेट आती है टेलीग्राम पे दे देता हूँ। टेलीग्राम का लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन और नीचे कमेंट सेक्शन में दिया हुआ है। तो एम चिन्नास्वामी स्टेडियम के ऊपर ये मैच हो रहा है और ऐसे आधा वुमेन्स प्रीमियर लीग इसी वेन्यू के ऊपर होना है। तो कल भी यहाँ पे मैच हुआ 25 फरवरी को, एमआई वर्सेस गुजरात जायंट्स का। अब इस वेन्यू के ऊपर अभी तक तीन मैचेस हुए, तो तीनों मैचेस की ऑब्जर्वेशंस क्या है, क्या हमने मैचों के अंदर देखा वो आपको बताता हूँ। ये जो विकेट है ना, बहुत बढ़िया रहता है बैटिंग करने के लिए अगर कोई ढंग की टीम खेलती है तो। ढंग की टीम्स इन द सेंस, ये दोनों के पास बैटिंग अच्छी है देखा जाए तो इस गेम के अंदर। तो आपको 160 170 का स्कोर बनता हुआ दिख सकता है until and unless use pitch ना हो तो। यूज पिच हुई तो 140 का स्कोर और स्पिन टू विन फॉर्मूला हो जाएगा। पिछले गेम में क्या हुआ था, 129 बना, फ्रेश पिच थी, सोचो वो भी, और वो पिच थी ना टू पिच थी, 129 बना, 130 का टारगेट दिया गुजरात जायंट्स ने।
वो तो बन गया भाई साहब कैथरीन ब्राइस और तनुजा कनवार की बदौलत। फिर देखो मुंबई इंडियंस चेस करने आती है, इन्होंने पांच विकेट गवा के ग्यारह बॉल रहते टारगेट चेस कर लिया। फिर इससे पहले एक सौ सत्तावन बना, छह विकेट के नुकसान पे चेसिंग टीम एक सौ पचपन बना पाती है, एक सौ इकहत्तर बना। ये पहला मैच था एम आई वर्सेस डीसी का, जिसके अंदर डीसी ने एक सौ इकहत्तर बनाया था, बहत्तर का टारगेट दिया, एक बॉल पे पांच रन चाहिए था, सजीवन सजना छक्का मारती है और मैच को फिनिश करती है। तो ये दोनों टीम्स इस वेन्यू पे एक मैच खेली, आगाज किया था और दोनों हारी है। बैटिंग फर्स्ट एक मैच जीता गया, चेस करते हुए इस वेन्यू के ऊपर दो मैचेस जीते गए और दोनों किसने चेस किया था? M I, Mumbai Indians. RCB का होम ग्राउंड, दोनों वे टीम्स है, प्रति ओवर साढ़े आठ के आसपास रन बनते हैं। और इस वेन्यू पे जो लास्ट मैच हुआ था ना एम आई वर्सेस जीजी का, उस मैच में सात विकेट पेसर का था, चार विकेट वहां पे, रिपीट करता हूँ, सात विकेट स्पिनर्स के थे, चार विकेट पेसर के थे। विकेट कॉलम को देखें, अभी तक डब्ल्यू पी एल में जो तीन मैच हुए उनके अंदर पेसर्स ने चौदह विकेट निकाला है, पहली पारी के अंदर आठ, दूसरी पारी के अंदर छह, और सारे सारे के सारे विकेट राइट आर्म पेसर्स के द्वारा निकाले गए। स्पिनर्स ट्वेंटी थ्री विकेट्स है, पहली पारी में बारह, मैं साइड होता हूँ, दूसरी पारी के अंदर नौ। लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर्स का छह, लेग स्पिनर्स का बारह, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स भी हो गया, ऑफ स्पिन का पांच विकेट है। अब मैं आपको दिखाता हूँ पिच की फोटो। ये पिछले मैच की पिच की फोटो है जो कल इस्तेमाल करी गई थी। पिच नंबर छः था ये, और सामने की बाउंड्री 66 मीटर्स थी, स्क्वायर 52 एंड 57 थी। बड़ी बात क्या आती है इस पिच पे आप देखो, कई जगह ग्रास थी, कई जगह ग्रास नहीं थी। यहाँ ग्रास नहीं है, यहाँ ग्रास नहीं है, यहाँ ग्रास नहीं है, इस एरिया में ग्रास नहीं है। तो ऐसी पिचेस पे क्या होता है, टू पेस्ड पिच कहते हैं इनको, जहाँ पर ग्रास होती है, जब ग्रास पे बॉल गिरती है तो बॉल तेजी से बैट पे आती है, और जब ऐसे पैचेस पे बॉल गिरती है तो बॉल धीमा आती है। तो इस टाइम पे बैटर से सोचते हैं भाई ये बॉल तेज आएगी या धीमी आएगी इस बार, तो वो थोड़ा सा कन्फ्यूजन क्रिएट करता है बैटर्स के दिमाग में। ये देखो आप ऐसी पिच थी पिछले गेम के अंदर, लिखा भी आ रहा है match number three G G versus M I. और ये था मैच वन और मैच टू की पिच। मैच वन मैच टू एक ही पिच पे खेला गया था, इकसठ और पचास स्क्वायर, सामने पैंसठ, और ऐसा ट्रैक था, वो तो एकदम ड्राई सरफेस था। ये देखें ड्यू फैक्टर नहीं है, ये जो रोलर होता है ठीक है, ये ज़्यादा गीला नहीं हुआ था इसका टायर। ये स्टेडियम का व्यू है, बहुत ही प्यारा स्टेडियम है, देखिए ड्रोन व्यू। ये special pitch report from then Chinnaswamy stadium Bengaluru. कैसे लगी कमेंट करके बताना। और पहली बारी में कितना स्कोर बन रहा है, क्या एक सौ साठ बनेगा या फिर एक सौ चालीस, मेरे को कमेंट करके बताना। ये तो आपको पता ही है, मैंने बताया था स्टार्टिंग में कौन कैप्टन कौन कोच इस टीम्स के। दोनों टीम्स ने दो मैचेस खेले, दोनों दिल्ली कैपिटल्स जीती है। अलाइसा एली ओपन करती है, कप्तान इस टीम के कीपर है वृत्ता दिनेश के साथ। फिर आती है यहाँ पे तालिया मगरात, ग्रेस हैरिस, श्वेता शेरावत, किरण नवगिरे, पूनम खेमनार, बहुत अच्छा दिखी थी लास्ट गेम में ये, दीप्ति शर्मा, एक्लेस्टोन, साइमा ठाकुर, राजेश्वरी गायकवाड़। ये और भी प्लेयर्स हैं।
Delhi Capitals Shafali Verma open करेगी मेग लैनिंग के साथ, अलाइस कैप्सी आती है one down, Jemimah Rodrigues two down है, Marizanne Kapp, Sutherland, Taniya Bhatia, Minnu Mani, Arundhati Reddy, Shikha Pandey, Radha Yadav. अब प्लेयर के स्टैट्स देखते हैं फटाफट, क्या रोल था पिछले गेम में, क्या डाटा कैरी है उसके बारे में बात करेंगे। तो अलाइसा हीली कीपर बल्लेबाज है, सामने कोई खास मैचअप मुझे लगा नहीं जब मैं मैचेस पढ़ रहा था, तो एक अच्छी पिक रहेगी इस गेम में। लास्ट गेम में तो क्लियर कट ये ड्रॉप वाली पिक थी, बात भी करी थी वीडियो के अंदर। दो मैचेस में साठ रन है, बट वो बात करना और इंप्लीमेंटेशन करने में बहुत फर्क होता है। छत्तीस बैटिंग फर्स्ट, चेस के ऊपर चौबीस, एक सौ अठारह का स्ट्राइक रेट है, इसने एक स्टंपिंग करी हुई है। हमेशा कहता हूँ मैं वीमेन मैचेस के अंदर कीपर की बहुत वैल्यू होती है। कल का मैच देख लो, यस्तिका भाटिया ने दो स्टंपिंग करी, एक कैच पकड़ा था, ठीक है। कितना पॉइंट मिल गया आपको पता है? सो बारह और बारह, चौबीस, चौबीस और आठ पॉइंट बत्तीस, बत्तीस और चार प्लेइंग इलेवन के छत्तीस, बिना बैट को हाथ लगाए छत्तीस पॉइंट। ये फायदा होता है कीपर्स को। बट वो भी देखो आप सामने वाली जो टीम है जिसमें वो कीपर है उसमें किस टाइप के बॉलर्स है। इनके पास देखो गायकवाड़ है, इनके पास स्पिन के अंदर एक्लिस्टोन है जो स्टंपिंग करवा लेती है बहुत दफ़ा, दीप्ति शर्मा है, तो चांसेस बनेंगे। नई गेंद से इनके पास आ, देखें नई गेंद से इनके पास भाई सब कौन है, ये तालिया मगरात है जो मोस्टली एक ही टीम में पेसर है along with the Saima Thakur, वो आपको ध्यान रखना है। तो ज़्यादा कॉड बैंड के मौके मिलेंगे नहीं। वेन्यू के ऊपर पाँच रन है, चेस करते हुए फॉर्म पाँच निन्यानवे, साठ, चार, उन्नीस, दस, उनतीस इस तरह से रहा है। वृंदा वृंदा दिनेश टी ट्वेंटी फॉर्मेट में सत्रह मैच खेला है, तीन सौ सत्तावन रन से। पिछले मैच में भी इसने कुछ शॉट्स बहुत अच्छे खेले थे, बट स्ट्राइक रेट बहुत खराब था। इसने जो अठारह रन बनाए थे वो बीस पच्चीस बॉलों में बनाए थे, वो एक नेगेटिव इम्पैक्ट वाली पारी थी। बट वो है ना, पहला मैच था इनका, समय लगता है एक प्लेयर को उभरने में। Let's see. Tahlia McGrath दो मैचेस में वन फोर्टी एट रन सामने मरजान कैप होगी, बिल्कुल भी इजी नहीं होगा वृंदा दिनेश के लिए इस मैच के अंदर, याद रखना वृंदा दिनेश के लिए। तालिया मगरात दो मैचेस में वन फोर्टी एट रन, एक सौ साठ का स्ट्राइक रेट, एक विकेट है, अद्भुत ऑप्शन है इसके कैप्टनसी के लिए। फिफ्टी एट नाबाद बैटिंग फर्स्ट, नब्बे नाबाद बैटिंग सेकंड, कमाल के आंकड़े। वेन्यू पे बाईस रन एक विकेट है, पिछले मैच में पूरा चार ओवर स्पेल आया, रिसेंट फॉर्म भी बहुत बेहतर है। बाईस रन एक विकेट, चौवालीस रन तीन विकेट, बाईस run zero wicket. Grace Harris head to head नहीं खेली, वेन्यू पे अड़तीस रन प्लस एक विकेट पिछले मैच में आया था, नई गेंद से बॉलिंग दे रही थी और एक most dangerous batter Sophie Devine को इसने आउट किया था। ये इसकी आदत है, इवन डब्ल्यू बी बी एल के अंदर कई मैचेस में पहला ओवर डालती है। श्वेता शेरावत दो मैचेस में बीस रन से हेड टू हेड में, उन्नीस बैटिंग फर्स्ट, चेस के ऊपर एक, पिछले मैच में बहुत अच्छी दिखी थी अगेंस्ट एम आई, इकतीस रन की जो पारी थी इनकी, भाई साहब क्या इनिंग्स थी वो, कमाल की पारी थी वो।
आरसीबी के अगेंस्ट यार, एमआई का मैच नहीं। किरण निवगिरे दो मैचेस के अंदर चार रन से, बैटिंग फर्स्ट दो, चेस के ऊपर दो, वेन्यू के ऊपर एक रन से इसका पिछले मैच में जो आया था। पावरफुल हिटर है, इसको लेट है बैटिंग मिल रही है तो ग्रैंड लीग के लिहाज से ट्राई करिए सिर्फ। पूनम खेमनार को भी पिछले मैच में बॉलिंग नहीं मिली थी, अगर स्लो ट्रैक रहा तो उसको बॉलिंग मिलनी चाहिए इस गेम में। टी ट्वेंटी फॉर्मेट में फोर्टी सिक्स मैच में तीस विकेट और आठ सौ अठारह रन है। एक मैच के अंदर इसका इस वेन्यू पे चौदह रन था, लास्ट गेम में बहुत अच्छी दिखी थी। अगर ये बॉलिंग करती है इसकी वैल्यू बढ़ जाएगी। फॉर्म देखो चौदह दो, बत्तीस रन दो विकेट, उनतीस रन तीन विकेट, दस रन दो विकेट, इक्यानवे रन। तो ये बॉलिंग करती हैं, जब स्लो विकेट हो तो आप एक्सपेक्ट करिए। दीप्ति शर्मा दो मैचेस में पंद्रह रन से जीरो विकेट है, दस की इकोनॉमी है, बैटिंग फर्स्ट तीन, चेस के ऊपर बारह है और दोनों हेड टू हेड के अंदर विकेटलेस गई है। लास्ट मैच में तीन ओवर का स्पेल था इसका, चार ओवर नहीं करवाए थे, मार खाई थी ये। तीन मैचेस में चार विकेट है वेन्यू के ऊपर, सिक्स पॉइंट सिक्स की इकोनॉमी है, फोर्टी सेवन रन है, बॉलिंग फर्स्ट दो मैच में चार, बॉलिंग सेकंड एक मैच में जीरो विकेट है इसके। एक्लेस्टोन दो मैचों में दो विकेट, बॉलिंग फर्स्ट एक में एक, बॉलिंग सेकंड भी। वेन्यू के ऊपर एक विकेट था लास्ट गेम में बॉलिंग फर्स्ट करते हुए, अच्छी बॉलर है, डेथ में भी डालती है आके। साइमा ठाकुर मुंबई की डोमेस्टिक टीम की कप्तान है, स्टैट्स आपके सामने है। पिछले मैच में इसको डेब्यू मिला डब्ल्यूपीएल में, विकेटलेस गई बॉलिंग फर्स्ट करते हुए। रिसेंट फॉर्म इतना खास नहीं है। राजेश्वरी गायकवाड़ एक मैच में एक विकेट है, बॉलिंग फर्स्ट, और जी हाँ, और इसने दो ओवर का स्पेल डाला था उसमें इकतीस रन दे दिया था इसने, इसलिए इसकी 15.5 की इकोनॉमी है। वेन्यू पे आठ मैच में दस विकेट है, 5.3 की इकोनॉमी, यहाँ पे बहुत अच्छी बॉलिंग करती है। पिछले मैच में भी इसको दो विकेट मिला। ये यहाँ रेलवेज की तरफ से खेल चुकी है और ये यहाँ की लोकल प्लेयर, अगर आप नहीं जानते गायकवाड़ को, कर्नाटका की ये लड़की है, ये भी आपको ध्यान रखना है। She is local. Parvashi Chopra numbers दिए हुए हैं बेंच पे। अंजलि श्रावणी भी बहुत अच्छी बॉलिंग कर लेती है बेंच पे। ये मोस्टली गौर सुल्ताना, ये पूर्व भारत की क्रिकेटर रह चुकी हैं। चमारा अतुपतु को मौका दिया जा सकता है, जिस तरह से यहाँ पे विकेट्स है धीरे धीरे स्लो होंगे। Let's see. Lakshmi Yadav, Yashashri पिछले गेम में देखो ग्रे सीरीज का पहला, तीसरा, पांचवा ओवर था। ग्रे सीरीज का रोल जो है वो अतुपतु की तरह ही है सेम, बस वो ओपन करती है। तालिया मगरा दूसरा, छठवां, सोलहवां, अठारहवां, एक्लेस्टोन का चौथा, आठवां, बारहवां, बीसवां, दीप्ति का सातवां, पंद्रहवां, उन्नीसवां था, गायकवाड़ का नौवां, ग्यारहवां, तेरहवां, सत्रहवां, साइमा ठाकुर का दसवां और चौदहवां ओवर था। मैग लर्निंग दो मैचेस के अंदर एक सौ नौ रन है, वन सिक्सटी एट का स्ट्राइक रेट है, बैटिंग फर्स्ट सत्तर, चेस के ऊपर उनचालीस है, वेन्यू पे इकतीस रन है, बैटिंग फर्स्ट करते हुए अद्भुत ये प्लेयर है, बट सामने मैचअप है। फॉर्म देखो इकतीस, चौसठ, चार, तीस, बयासी, नाबाद बाईस, नाबाद अस्सी। शेफाली वर्मा दो मैचेस के अंदर अड़तीस रन, एक सौ सत्ताईस का स्ट्राइक रेट है, बैटिंग फर्स्ट सत्रह, चेस के ऊपर इक्कीस है। इस गेम में भी अटैकिंग शॉट्स खेलेगी, बस एक ही मैचअप एक्लेस्टोन का, वरना सबको अच्छे से खेलती है। वेन्यू के ऊपर एक मैच में एक रन है बैटिंग फर्स्ट करते हुए। गायकवाड़ आपको इस गेम में पावर प्ले में बॉलिंग करती हुई दिख सकती है। पिछले गेम में देखो वो नौवां ओवर डालने आई थी पहला, उसका जो फर्स्ट ओवर था ना गायकवाड़ का नाइन्थ ओवर था, इस गेम में ऐसा नहीं होना चाहिए। कैप्सी दो मैचेस में पचपन रन से एक सौ चौंतीस का स्ट्राइक रेट, तीन विकेटें हैं, अच्छी ऑलराउंडर है। पिछले मैच में दिखाया उसने दमखम, पिचहत्तर रन की पारी और दो विकेट, वो कैप्सी शो था।
जमाइमा दो मैचेस में सैंतीस रन से बैटिंग फ़र्स्ट चौंतीस नंबर चेस के ऊपर तीन। वेन्यू पे फोर्टी टू किया रिसेंटली अभी बैटिंग फ़र्स्ट करते हुए। कैप का दो मैचेस में पचास रन, बैटिंग फ़र्स्ट सोलह, चेस के ऊपर चौंतीस नाबाद। इंपॉर्टेंट पिक रहेंगी ये और अच्छी वैल्यू देखी जाती हैं। वेन्यू के ऊपर चार मैच में एट्टी फाइव रन से पाँच विकटें हैं। गोल्डन फॉर्म में बैटिंग से तो आप इनसे ज़्यादा उम्मीद रखिए as compare to her bowling. Annabel Sutherland आठ रन से बैटिंग फ़र्स्ट करते हुए एटीट्यूड के अंदर अस्सी का स्ट्राइक रेट था, एक विकेट इसको मिला था, ग्यारह की इकोनॉमी थी। वेन्यू पे पिछले मैच में विकेटलेस गई, थोड़ी अनलक्की रही है। यह है इस टाइप की बॉलर, विकेट जब निकालती है तो बहुत सारे निकालती है वरना कुछ नहीं करती। तानिया भाटिया, इसने हेड टू हेड के अंदर दो मैचेस खेले हैं, एक कैच और चार स्टंपिंग कर रखी है। वेन्यू पे इसने पिछले मैच में एक कैच पकड़ा था। मिनू मनी हेड टू हेड नहीं खेली, वेन्यू पे इसको पिछले मैच में मौका दिया जाना चाहिए था with the ball, but bowling नहीं करवाई थी इससे। मेरे समझ के बाहर था, एक दो तो देना चाहिए था as compare to other bowlers. Arundhati Reddy last season भी इसका यही रोल था, क्रूशियल ओवर डालने, और इसके पास वेरिएशंस अच्छे हैं, यॉर्कर्स अच्छी, स्लोअर बॉल अच्छी है। दो मैचेस में जीरो विकेट है, ग्यारह की इकोनॉमी है, हेड टू हेड के अंदर तीन ओवर बॉलिंग करा चुकी है। वेन्यू के ऊपर चार मैच में पाँच विकेट है, अच्छी बॉलर है ये, वेरिएशंस है। शिखा पांडे दो मैच में एक विकेट है, फाइव पॉइंट सेवन की इकोनॉमी, वेन्यू के ऊपर चार मैच के अंदर इसका एक विकेट और बल्ले से चौबीस रन है। Radha Yadav wicketless head to head I mean venue के ऊपर बॉलिंग सेकंड करते हुए वेन्यू के ऊपर दो match I mean head to head के अंदर दो मैच में दो विकेट है, बॉलिंग फ़र्स्ट एक मैच में दो, बॉलिंग सेकंड एक मैच में जीरो विकेट है। रिसेंट फॉर्म बहुत डिप हुआ है, पहले ये टी ट्वेंटी फॉर्मेट में खेला करती थी, किसके लिए, आ, इंडिया के लिए, बट रिसेंटली इसकी जगह ड्रॉप हुई है, आपने देखा होगा। टिटास साधु तीस मैच में बत्तीस विकेट से टी ट्वेंटी फॉर्मेट में रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हैं। उनके पास पहले दो तीन नई गेंद वाले बॉलर्स है, कैप, फिर वहाँ पे शिखा पांडे, तो इसकी जगह बन नहीं पाई। जैज एंडरसन अद्भुत ये भी प्लेयर है, पूनम यादव, लॉरा हैरिस, स्नेहा दीप्ति, अपर्णा मोंडल, अश्विनी कुमारी भी है एक अच्छी प्लेयर। पिछले गेम में कैप का पहला, तीसरा, दसवां, सोलहवां, शिखा का दूसरा, छठवां, अठारहवां, सदरलैंड का पांचवा, बारहवां, पंद्रहवां, उन्नीसवां, रेड्डी का था सातवां, नौवां, चौदहवां, सत्रहवां, कैप्सी का आठवां, बीसवां, राधा का ग्यारहवां, तेरहवां ओवर था। राधा अभी फिलहाल इतनी कॉन्फिडेंट बॉलर नहीं है। अलेसा हेली क्या मैच है पूनम के सामने, आठ इनिंग्स में पांच बार, जैसा आपको स्टार्टिंग में बताया मैंने, और कोई स्पेशल ऐसा बैटल नहीं है जो मैं आपको स्पेसिफाई कर सकूं अलेसा हेली के लिए। इसने हमेशा इस टीम के खिलाफ अच्छा खेला है इन प्लेयर्स के सामने। वृंदा दिनेश अगेंस्ट अरुणा दत्ती रेड्डी, आठ बॉल चार रन एक इनिंग्स में एक बार आउट के डोमेस्टिक के अंदर, ये आपको कोई मैचअप नहीं देगा डोमेस्टिक का भी। तालिया मगरात अगेंस्ट कैप, छप्पन गेंद पैंतालीस रन पंद्रह इनिंग्स में पांच बार आउट किया है। और Grace Harris versus Shikha Pandey, सात बॉल छः रन तीन में तीन बार आउट किया है। मैचअप कैप्टन को भी पता रहता है, ऑन the paper discuss किया जाता है मैच से पहले। कैप 87 बॉल नब्बे रन सोलह इनिंग्स में चार बार आउट किया है।
Shweta Sehrawat versus Kapp Radha, Kiran Navgire versus Jess Jonassen, चार बॉल तीन रन दो इनिंग्स में दो बार आउट किया है। दीप्ति का कोई स्पेशल मैचअप नहीं है। एक्लेस्टोन भी बहुत नीचे बैटिंग कर रही है, कोई खास मैचअप इनका नहीं है। अतु पतु खेलती तो इनको राधा यादव ने छह इनिंग्स में चार बार आउट कर रखा है। कैप ने बाईस इनिंग्स में आठ बार आउट किया है। ये दोनों साथ में खेल चुके हैं चमर पतु और कैप सिडनी थंडर के लिए डब्ल्यू बी एल में। शेफाली वर्मा अगेंस्ट एक्लेस्टोन एक मैचअप है जो थोड़ा सा परेशान कर सकता है, वरना इसने सबको अच्छा खेला। और एक्लेस्टोन पावर प्ले में एक और हमेशा डालती है, आमतौर पर देखा गया है। पचपन गेंद चौवालीस रन नौ इनिंग्स में चार बार आउट किया है। और इस गेम में तो गायकवाड़ भी आपको एक और पावर प्ले में डालती हुई दिख सकती है because of Meg Lanning matchup. चौदह इनिंग्स में छह बार आउट किया है। सेट करती है पॉइंट की तरफ फील्डर्स, कई बार आर्म बॉल डालती है जो अंदर आती है, कट खेलने जाती है, सीधा स्टंप्स पे बॉल रेटल करती है। अलाइस कैप्सी अगेंस्ट एक्लेस्टोन तीस बॉल चौंतीस रन पाँच इनिंग्स में दो बार आउट किया। दोनों बहुत अच्छे दोस्त हैं ये, मित सहेलियाँ हैं एक्लेस्टोन और कैप्सी। जेमिमा अगेंस्ट अतुपतु, बट वो खेलेंगे नहीं। एक्लेस्टोन ने इनको तेरह इनिंग्स में तीन बार आउट कर रखा है। कैप अगेंस्ट एक्लेस्टोन पंद्रह इनिंग्स में चार बार आउट किया। ग्रेस हैरिस ने इसको इक्कीस बॉल के अंदर तेरह रन देके सात इनिंग्स में तीन बार आउट किया है। ये मैचअप इवन मैग लेनिंग को पता होगा, मैग लेनिंग नहीं, क्या नाम है, अलाइसा एली को, जो उनकी दूसरी कैप्टन है। सदरलैंड अगेंस्ट दीप्ति बत्तीस गेंद पैंतीस रन सात इनिंग्स में तीन बार आउट किया। ग्रेस हैरिस ने सोलह बॉल में पंद्रह रन देके पांच इनिंग्स में दो। एक्लेस्टोन ने फोर्टी थ्री बॉल में बीस रन देके नौ इनिंग्स में चार बार आउट किया है। तो भाई साहब एनाबेल सदरलैंड तो रेड जोन में विद the bat, जज जनसन का नहीं है लॉरा हैरिस। और एक करोड़ रुपए की आपको लीडर बोर्ड देखने को मिलती है वुमेन्स प्रीमियर लीग के अंदर। तो भाई साहब पार्टिसिपेट कर लेना, आप कहीं स्मॉल लीग में इन्वेस्टमेंट कर ही रहे हो तो बेटर आप यहाँ पे करिए, आपको प्राइजेस मिलते हैं आपके इन्वेस्टमेंट के वैल्यू के बेसिस पे। पहले रैंक पर टोयोटा, दूसरे पे जीप, महिंद्रा जेड यू तीसरे पे, चौथे पे किया की सोनेट मिल जाती है। फिर ऐसे करते करते छठवें पे आपको यामाहा की बाइक, सातवें पे बजाज, बहुत सारे प्राइजेस हैं। इवन ग्यारह से पंद्रह में एसी मिल जाती है। तो पार्टिसिपेट कर लेना, लिंक मैंने आपको नीचे दिया हुआ है। और डब पी एस एल के अंदर भी चल रही है लीडर बोर्ड एक करोड़ रुपए की, तो भाई पार्टिसिपेट कर लो। दिल्ली कैपिटल्स और यूपी वॉरियर्स, ये दोनों जो टीम है वो एसोसिएट पार्टनर है स्पॉन्सरशिप के अंदर माई मास्टर इलेवन की। कॉमन कैप्टन तालिया मगरात कैप्सी, अलग जाना तो मर्जन कैप है, ग्रेस हैरिस है, दीप्ति और सदरलैंड को साथ में रोटेट कर सकते हैं, एक्स फैक्टर वाली प्लेयर्स हैं। टीम्स की तरफ चले तो फिलहाल इस तरह से टीम बन रही। कैप्टन मैंने तालिया मगरात को किया जो पिछले मैच में चार ओवर डाली प्लस बैटिंग वन डाउन करने आ जाती हैं। कैप्सी मेरी वाइस कैप्टन, आप चाहे तो कैप को कर सकते हैं, और ग्रेस हैरिस भी है आप, आपके पास ऑप्शन, बट मैचअप इसका शिखा पांडे के साथ। हेली मैग लेनिंग, शेफाली वर्मा, नीचे आपको एक्लेस्टोन, अरुण आदित्य रेडी दिख जाती है। रेडी को मैंने इसलिए बैक किया है, अगर आपने पिछला मैच यूपी का देखा उनको लोअर ऑर्डर ने पाँच विकेट दे दिया था शोभा आशना को। वेरिएशंस करती हैं वैसे रेडी, वो लेग स्पिनर थी, आ, आशा, वो अलग बात है, बट टेल जो इनकी थी लोअर ऑर्डर की वो मेरे को कमज़ोर लगी यूपी की, तो इस वजह से रेडी विकेट्स निकाल सकती है। इवन आपके पास गायकवाड़ बहुत अच्छी ऑप्शन है जो बहुत अच्छी बॉलिंग कर लेती है ट्रैक्स के ऊपर, लोकल गर्ल है यहाँ की। हैली सबसे बेस्ट ऑप्शन है कीपिंग में, नो बैरियर, डायरेक्ट आप इन्हीं को प्रीफर करिए। मैग लर्निंग मैचअप्स जरूर है, लेकिन आप इनको ड्रॉप नहीं कर सकते। ऐसी प्लेयर एक बार चल गई, मतलब ऐसी प्लेयर है जिसको आप ड्रॉप करके हार सकते हो, ऐसे प्लेयर को फिर क्यों ड्रॉप करना। आप ग्रैंड लीग खेल रहे हो तो वहाँ पे आप जो रिस्क लेना लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। अभी फ़िलहाल मैं आपको एक बीस पच्चीस मेंबर की टीम बना के देने की कोशिश कर रहा हूँ जहाँ पर हम बेहतर रैंक ला सकें। मैग लर्निंग है, शेफाली वर्मा भी एक ठीक ठाक पिक रहेंगी इस गेम में, बट आपको हमेशा पता है शेफाली वर्मा के साथ आपको रिस्क मिलता है, रिस्क के साथ रिवॉर्ड भी मिल जाता है। ऐसी प्लेयर है, सेफ जाना तो आप जेमिमा को पिक करिए। मैंने ग्रेस हैरिस को लिया हुआ है फिलहाल, बॉलिंग भी कर रही है, बैटिंग भी। कैप इंपॉर्टेंट, तालिया मगरात, कैप से दीप्ति। सदरलैंड का रोल ठीक है, बैटिंग से ज़्यादा उम्मीद करूंगा नहीं, बॉलिंग से चार ओवर डालती हैं, उसमें वेरिएशंस अच्छे होते हैं, इसके विकेट्स निकाल के जा सकती हैं। एक ओवर पावर प्ले में, दो मिडल फेस में, एक डेथ के अंदर। मिनू मनी स्लो ट्रैक रहा तो ट्राई करिए, शायद फिर सदरलैंड के ओवर कट जाएँ, वो भी एक संभावना रह सकती है। अगर आपको पिच स्लो दिखती है, मैं टेलीग्राम पे पोस्ट कर दूँ पिच के बारे में, आपको लगे स्लो ट्रैक है देख के, तो फिर आप स्पिनर्स को प्रीफर करिए। एक्लस्टोन, शिखा पांडे आपका कॉल रहेगा, दो या तीन ओवर नई गेंद से डालती हैं। गायकवाड़ रोटेट करिए इसको, बॉलिंग फर्स्ट में एक ओवर इसका डेथ में आ जाता है। राधा का फॉर्म कंसर्न रहा है। अरुणदत्त रेड्डी लास्ट सीजन भी इसने बहुत अच्छी बॉलिंग करी थी, इस सीजन भी आप उम्मीद कर सकते हैं। तो देखते रहिए Stats Guruji, मिलता हूँ सर टेलीग्राम के ऊपर। मैं कब मिलूंगा, मिल जाऊंगा शाम के सात बजे। सी सून, लव यू, देखते रहिए Stats Guruji.